दोस्तों आईसीएमआर की एक रिपोर्ट के अनुसार से इंडिया में हर चार में से एक लोगों को हाइपरटेंशन यानी कि हाई बीपी की समस्या है। तो हाई बीपी को ही जो है मेडिकल भाषा में हाइपरटेंशन बोला जाता है और हाइपरटेंशन को जो है शॉर्ट में एचटीएन लिखा जाता है। तो अगर कहीं भी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन में जो है एचटीएन लिखा हो तो इसका मतलब जो वो हाइपरटेंशन होता है। अगर हम हाइपरटेंशन अगर हम पूरे इंडिया के पॉपुलेशन वाइज देखें तो इंडिया के टोटल पॉपुलेशन के लगभग 28 से 30 परसेंट आबादी को जो है हाइपरटेंशन है। तो इतनी बड़ी आबादी में हाइपरटेंशन होने के बाद भी जो है, है इंडिया में 60 से 70 परसेंट लोगों को जो है वो हाइपरटेंशन का बीमारी होता है, लेकिन उसको पता ही नहीं होता है कि उसको हाइपरटेंशन है, क्योंकि वो जो कभी चेक नहीं करवाते हैं हाइपरटेंशन। और हाइपरटेंशन का जो है क्योंकि शुरुआती जो है कोई लक्षण हमें नज़र नहीं आता, तो इसलिए जो है मैक्सिमम लोग जो है वो टेस्ट नहीं करवाते, तो इसलिए उसको पता ही नहीं चलता है कि उसको हाइपरटेंशन है। जबकि 60 से 70 परसेंट जो है लोगों को जो है हाइपरटेंशन होता है। तो इसका जो मेन कारण ये होता है कि जो एक तो अवेयरनेस की कमी है, दूसरी जो है वो है कि आपका जो इसमें अर्ली स्टेज में कोई सिम्टम्स हमें नज़र नहीं आता, इसलिए लोग चेक नहीं करवाते हैं। और बाकी जो 30 से 40 प्रतिशत लोग हैं जो टेस्ट करवाते हैं, जिसको मालूम है कि उसको हाइपरटेंशन है, तो उसमें भी जो है सिर्फ जो 10 परसेंट लोग होते हैं वही अपना बीपी कंट्रोल कर पाते हैं, कंट्रोल में नहीं लेते। और यदि बीपी हमारा कंट्रोल में नहीं रहता है, तो इसको कई सारे कॉम्प्लिकेशन हमारे बॉडी में जो है धीरे धीरे होने लग जाता है। और ये जो है इसको जो है हाई बीपी को जो है साइलेंट किलर बोला जाता है। साइलेंट किलर इसलिए बोला जाता है कि हमारे अंदर बीपी होता है लेकिन हमें कोई लक्षण नजर नहीं आता है, और वो जो है हम इस चीज़ को इग्नोर करते रहते हैं और अंदर ही अंदर हमारे बॉडी को नुकसान करता है, तो फिर जो है सीरियसनेस हो जाता है, जैसे कि हार्ट अटैक हो गया, brain stroke, paralysis, kidney failure, आँख आँख की रोशनी चले जाना, तो आंखों की नसें फट जाती है अगर हाई बीपी होता है तो। तो ये सब सारे कॉम्प्लिकेशन होता है हाई बीपी की वजह से। तो इसलिए जो हम सभी को जो हाई बीपी के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊंगा कि हाइपरटेंशन यानी कि हाई बीपी जो है आ, होने के क्या कारण होते हैं और कितना नॉर्मल रेंज होना चाहिए और क्या इसके सिम्टम्स होते हैं, क्या रोकथाम है और कौन-कौन से इसका जो है लैब टेस्ट होता है। तो दोस्तों हम लोग पहले जानते हैं कि ब्लड प्रेशर आखिर होता क्या है। सर्कुलेट होता है, हार्ट पंप करता है और ब्लड वो सर्कुलेट होता है, तो उस दौरान जो हमारे आर्टरी के वॉल पे जो प्रेशर पड़ता है उसको जो है आ, हम बोलते हैं कि ब्लड प्रेशर, यानी कि ब्लड द्वारा जब आर्टरी के वॉल पे प्रेशर पड़ता है तो उसको हम ब्लड प्रेशर बोलते हैं। तो इसके जो है बीपी के जो है दो अंकों में इसका रीडिंग लिया जाता है। एक होता है आपका सिस्टोलिक, दूसरा होता है डायस्टोलिक। जो सबसे ऊपर वाला रीडिंग होगा, जो टॉप वाला रीडिंग होता है उसको सिस्टोलिक बोला जाता है और नीचे वाले जो रीडिंग होता है उसको डायस्टोलिक बोला जाता है। तो जो सिस्टोलिक प्रेशर वो प्रेशर होता है जब हमारा हार्ट जो है वो पंप करता है, यानी कि जब आर्टरी के द्वारा जब पूरे ब्लड को सर पूरे बॉडी में ब्लड को सर्कुलेट होने के लिए जब हार्ट पंप करता है तो उस दौरान जो है आर्टरी के वॉल पे जो प्रेशर पड़ता है तो उसको सिस्टोलिक बोला जाता है। तो वो जो प्रेशर होता है वो 120 तक नॉर्मल होना चाहिए।
और जब हमारा हार्ट जो है पंप करने के बाद जो है कुछ सेकंड के लिए जो है रेस्ट करता है, उस दौरान जो हमारे वॉल के आर्टरी पे जो है सॉरी आर्टरी के वॉल पे जो है प्रेशर पड़ता है, तो उसको जो हम diastolic बोला जाता है। तो ये जो प्रेशर होता है वो 80 होना चाहिए। तो इस तरह से जो है ये ब्लड प्रेशर जो है होता है। अब ब्लड प्रेशर जो है नॉर्मली जो है हमारे बॉडी में जो है जो सिस्टोलिक होता है 120 होना चाहिए और diastolic जो है वो 80 तक होना चाहिए, तो नॉर्मल माना जाता है। लेकिन अगर इससे कम या ज़्यादा हो तो फिर हमें जो है लो बीपी या और हाई बीपी की समस्या हो सकती है। तो जो है जो अगर आपका बीपी का जो वैल्यू होता है अगर 120 से लेकर के और यदि 130 तक है तो इसको जो है नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा माना जाता है। और जो है अगर diastolic जो होता है अगर 80 से ज़्यादा हो तो उसको जो है हल नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा माना जाता है कि यानी इसमें जो है आपको रेगुलरली जो है बीपी मॉनिटर करने की ज़रूरत है और आगे जो है आपको फ्यूचर में जो है ध्यान रखना है कि आपको हो सकता है कि आपको बीपी हो अगर आप अभी कंट्रोल नहीं करेंगे तो। अगर दो तीन पॉइंट का ऊपर नीचे होता है तो इसको इग्नोर किया जाता है, क्योंकि कभी कभी कभार जो है हमारा स्ट्रेस की वजह से या आ, जब हम काम करके आते हैं उस दौरान हम बीपी चेक करते हैं, सीढ़ी चढ़ के आने के बाद बीपी चेक करते हैं, तो उस दौरान जो हमारा बीपी जो है दो तीन पॉइंट बढ़ा मिलता है या कुछ मशीन का भी एरर होता है, तो अगर दो तीन पॉइंट बढ़ा होता है तो आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। या आप अपने बिल्कुल बीपी तब चेक करना चाहिए जब आप रेस्टिंग फेज में हो, यानी कि आप पाँच से दस मिनट का, का जो है आप रेस्ट कर रहे हो, उस दौरान जो आप बीपी चेक करें तो वो एक्चुअल बीपी दिखाता है। फिर तो जो पहला जो स्टेज होता है हाइपरटेंशन के दो स्टेज होते हैं। स्टेज वन जो होता है उसको जो है 130 से लेकर के 140 तक अगर सिस्टोलिक है तो उसको हाइपरटेंशन वन माना जाता है। और जो diastolic का प्रेशर जो नीचे वाला रीडिंग होगा वो 80 से 90 के बीच में होता है, स्टेज वन होगा। उसके बाद जो स्टेज टू जो होता है उसको मॉडरेट माना जाता है, यानी कि स्टेज वन को माइल्ड और स्टेज टू को मॉडरेट माना जाता है। तो ये जो है 140 से ज़्यादा हो, 140, 150, 160 तक हो तो स्टेज टू हाइपरटेंशन माना जाता है, और 90 से 100 के बीच में हो तो इसको स्टेज टू हाइपरटेंशन माना, यानी कि मॉडरेट है। लेकिन यदि इसका वैल्यू जो है 180 से ज़्यादा हो जाता है, अगर सिस्टोलिक और diastolic 120 तक पहुंच जाता है तो इसको जो है सीवियर माना जाता है, यानी कि हाइपरटेंशन क्राइसिस माना जाता है कि आपके नसें फट सकती है, आपको अचानक से हार्ट अटैक हो सकता है, कई सारे कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, तो डॉक्टर से तुरंत हमें दिखाना चाहिए होता है। अब हाइपरटेंशन के जो कारण की अगर हम बात करें तो इसका जो मेन मेन जो कारण होता है हाइपरटेंशन का, यानी कि वो हमारा फैट होता है, यानी कि हमारा फैट, और फैट जो होता है कब जमा होगा, जब हम ज़्यादा हम fatty food, oily food, junk food लेते हैं, या मोटापा ज़्यादा है, या हमारे जो हम जो है अल्कोहल ज़्यादा लेते हैं, या हम एक्सरसाइज बहुत कम करते हैं, तो इसकी वजह से हमारे बॉडी में फैट डिपॉजिट हो जाता है। तो इसका जो मेन कारण होता है वो एक्सरसाइज ना करना, यानी कि आप खाना खाने के बाद आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं, ज़्यादा खाना खा रहे हैं, एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, या आप जो है एक्टिव हेल्थ लाइफ स्टाइल आपका नहीं है, अनबैलेंस डाइट ले रहे हैं, जैसे कि आप नमक ज़्यादा ले रहे हैं खाने में, ऑयली फूड, स्पाइसी फूड ले रहे हैं, फ्राइड फूड, जंक फूड ले रहे हैं, या स्मोकिंग ड्रिंकिंग ज़्यादा करते हैं, या आपके एंजाइटी डिप्रेशन में रहते हैं, तो इसके वजह से बीपी हो सकता है, स्ट्रेस के वजह से, या फैमिली हिस्ट्री और एक एज के बाद भी हो जाता है। और दूसरा जो ये सबसे ज़्यादा होता है वो होता है डायबिटीज़ की वजह से। अगर किसी को डायबिटीज़ है तो उसको जो है बीपी होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहता है। उसके बाद अगर हम सिम्टम्स की बात करें तो मैंने पहले बताया कि 60 से 70 परसेंट लोगों को जो है मालूम ही नहीं होता कि उसको हाइपरटेंशन है, क्योंकि उसमें सिम्टम्स नज़र नहीं आता। तो हाइपरटेंशन का जो अर्ली स्टेज होता है, यानी कि जो मैक्सिमम लोगों को सिम्टम्स नज़र नहीं आता, लेकिन अगर किसी को जो है अगर सर में दर्द है, सर भारी रहता है, तो उसको जो है अलर्ट रहने की ज़रूरत है और उसको बीपी चेक कराना चाहिए। तो इसका जो मेन सिम्टम्स है वो आपका हो गया सर में दर्द रहना या सर भारी रहना, उसके बाद जो आपका हार्ट बीट ज़्यादा इरेगुलर रहना, यानी कि ज़्यादा तेज़ धड़कना, इसके बाद जो है सांस लेने में दिक्कत होना अगर बीपी ज़्यादा बढ़ जाती है तो, और नोजिया, वोमिटिंग, डाइजीनेस, ये सब जो है आपका सिम्टम्स होता है। उसके बाद जो है आपका अगर बीपी और भी ज़्यादा हो जाता है तो आंखों की जो विजन होता है वो कमज़ोर हो जाता है, दो दो चीज़ें दिखाई देती है, या नाक को नसें फट जाती है, आँख से आँख से हल्की थोड़ी बहुत जो आँख रेडनेस हो जाता है। उसके बाद अगर बहुत ज़्यादा बीपी होगा, स्टेज टू हाइपरटेंशन में होता है, तो जो है उसको नाक आँख नाक से खून आने लग जाएगा, ब्रेन हेमरेज होने के चांसेस रहते हैं इसमें। और अगर और भी ज़्यादा बीपी काफ़ी दिनों तक है, कंट्रोल में नहीं है, तो उसका जो हार्ट डिजीज हो जाएगा हो जाएगा जिसकी वजह से चेस्ट पेन होगा, कमजोरी या कंसंट्रेशन कम होगा। तो ये सब जो है इसके मेन सिम्टम्स है। और अगर हम प्रिवेंशन कंट्रोल की बात करें तो मैंने पहले बताया कि कि डाय जो बीपी होने का मेन कारण होता है हमारा अनहेल्दी लाइफ स्टाइल या हमारे बॉडी के अंदर फैट ज़्यादा जमा हो जाना। तो फैट अगर ज़्यादा जमा होगा इसका मतलब एक्सरसाइज हम नहीं कर रहे या ज़्यादा फैटी फूड ले रहे, तो इन सबको जो है हमें कम करना होगा। तो क्या क्या चीज़ें करनी होगी, तो पहले का आपको एक्सरसाइज जो है रेगुलरली करना होगा, यानी कि जो है हफ्ते में चार से पाँच दिन पंद्रह से बीस मिनट का एक्सरसाइज रोज़ करना होगा। उसके बाद जो है हेल्दी डाइट लेना होगा, जैसे कि आपका जितने भी ऑयली फूड है, फैटी फूड है या आपका फ्राइड फूड है, वो सब चीज़ें जंक फूड हो गया, वो सब बंद करना है। जैसे कि पिज़्ज़ा हो गया, बर्गर हो गया, या जो बाहर के खाना खाना, सब सारे चीज़ें जो है बंद करना होगा। ज़्यादा स्पाइसी फूड हो गया, नमक ज़्यादा लेना, या अगर आपका बीपी है तो उसको कंट्रोल में रखना पड़ेगा। ज़्यादा अगर स्मोकिंग ड्रिंकिंग कर रहे हैं तो उसको कम करना होगा या बंद करना होगा। उसके स्ट्रेस अगर आ, अगर आपके है, एंजाइटी में रहते हैं तो आपको मेडिटेशन करने की ज़रूरत है, योगा करने की ज़रूरत है, जिससे कि आपका स्ट्रेस कम होगा। उसके बाद जो है अगर आपका मोटापा है या वेट बढ़ा हुआ है तो उसको आपको जो है पाँच से दस परसेंट वेट कम करना होगा। हाँ, तो ये सब सारे चीज़ें हैं कंट्रोल और प्रिवेंशन में कि ये सब चीज़ें करना चाहिए। लैब टेस्ट करवाया जाता है कि आखिर किस वजह से बीपी हुआ, जैसे कि लिपिड प्रोफाइल टेस्ट। अगर लिपिड प्रोफाइल टेस्ट में कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, ट्राइग्लिसराइड्स बढ़ा हुआ है, तो फिर आपको अलर्ट रहने की ज़रूरत है, क्योंकि हो सकता है कि आपको बीपी की समस्या हो या इस वजह से बीपी हुआ हो। या एब्डोमेन होता है, अल्ट्रासाउंड होता है, इसमें एड्रिनल ग्लैंड और किडनी के देखा जाता है कि एबनॉर्मल है या नहीं है। ब्लड शुगर टेस्ट यानी कि डायबिटीज़ देखा जाता है, किडनी और लीवर फंक्शन टेस्ट करवाया जाता है, इको और ईसीजी टेस्ट करवाया जाता है कि उसके हार्ट डिजीज़ की वजह से बीपी तो नहीं हुआ है, या अगर बीपी है तो उसका हार्ट डिजीज होने के क्या चांसेस है। तो ये सब सारे चीज़ें थायराइड फंक्शन टेस्ट करवाया जाता है कि थायराइड ग्लैंड नॉर्मल काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। उसके बाद जो है यूरिन टेस्ट करवाया जाता है। ये सब सारे ब्लड टेस्ट है जो करवाया जाता है। अगर बीपी का सिम्टम्स नज़र आता है या किसी को बीपी होता है तो इस जो है केस में करवाया जाता है। तो दोस्तों कई सारे वीडियो जो है मैं हेल्थ से रिलेटेड बनाया हूँ, जैसे डायबिटीज़ के ऊपर कि डायबिटीज़ क्यों होते हैं, क्या कारण होते हैं, कितने टाइप के डायबिटीज़ होते हैं, नॉर्मल रेंज कितना होना चाहिए और कौन कौन सा लैब टेस्ट होता है। तो अगर आपने नहीं देखा तो जाके आप देखिए हमारे चैनल पे जाके वो अवेलेबल है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इसको लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।